पटना में PFI के दो संदिग्ध आतंकियों को पकड़ने के बाद SSP मानवजीत सिंह ढिल्लो ने PFI के कामकाज को बताते हुए RSS से तुलना कर दी गई। मामला सियासी हो गया। बीजेपी SSP को बर्खास्त करने की मांग पर अड़ गई। बवाल बढ़ने के बाद SSP मानवजीत सिंह ढिल्लो ने एबीपी न्यूज से खास बातचीत में कहा कि उनके बयान का गलत मतलब निकाला गया। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जिस साजिश का खुलासा हुआ है उससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीधे तौर पर खतरा नहीं था।
हमारे साथ पटना के SSP हैं। कल सर आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे जो एक टेरर मॉड्यूल का भंडाफोड़ हुआ है फुलवारी शरीफ में, उस पर तो आपने तुलना कर दी RSS से PFI की ट्रेनिंग की, इससे विवाद हो रहा है।
देखिए, तुलना का कोई प्रश्न नहीं है। इस चीज़ को मैं पहले भी क्लैरिफाई कर चुका हूँ और पुनः मैं क्लैरिफाई कर रहा हूँ कि क्वेश्चन पूछा गया था कि जो ये लोग पकड़े गए हैं इनकी कार्यशैली क्या है, तो उनका जो डॉक्यूमेंट्स सीज हुए हैं जो कि प्रॉपर सीजर का पार्ट है, जब्ती का पार्ट है, और जो इनका इंटरोगेशन रिपोर्ट बना है उसमें इस चीज़ का इन्होंने बहुत ही विस्तृत उल्लेख किया था, जिसका मैंने कल वक्तव्य दिया है। तो उसी के आधार पर मीडिया को ब्रीफ किया गया था और इसमें ये जो है ये सिर्फ डॉक्यूमेंट्स पे और उनकी इंटरोगेशन रिपोर्ट में जो प्रकाश में आया था उसी चीज़ को हूबहू दोहराया गया था। और हमारी जो इन्वेस्टिगेशन है बिल्कुल प्रोफेशनल इन्वेस्टिगेशन है और बिल्कुल पेन स्टिकिंग ढंग से हम इस ग्रुप को लगभग दो हफ्ते से फॉलो कर रहे थे और इसमें किसी भी के किन्हीं संगठनों की तुलना करना या फिर वो करना, इसका कोई ना उद्देश्य है और ना ही कोई प्रश्न उठता है। जो भी बताया गया है that is a part of the record, जो कि गिरफ्तार अभियुक्तों की इंटेरोगेशन में और जो उनसे डॉक्यूमेंट्स सीज हुए हैं उसमें लिखित है और वर्णित है।
क्या आपको लगता है कि आपके बयान का जो है गलत अर्थ निकाला गया, जानबूझकर विवाद खड़ा किया जा रहा है?
जी, मुझे लगता है कि बहुत सिलेक्टिव इंटरप्रिटेशन इसका किया गया है और इसलिए मैंने क्लैरिफिकेशन दोबारा दे रहा हूँ कि इसका जो भी है डॉक्यूमेंट्री आधार पर, जो कि कोर्ट रिकॉर्ड का भी पार्ट है, हमारे केस रिकॉर्ड का भी पार्ट है, उसी चीज़ को दोहराया गया था क्योंकि किसी मीडिया कर्मी ने प्रश्न किया था ये किस प्रकार से इनकी कार्यशैली क्या है, मॉडस क्या है।
मतलब कोई आपका गलत इंटेंशन इस मामले में?
बिल्कुल कोई इंटेंशन नहीं, हमारा जो इन्वेस्टिगेशन है बिल्कुल प्रोफेशनल इन्वेस्टिगेशन चलता है।
लेकिन इधर पॉलिटिकल पार्टियां अब आपस में लड़ रही हैं, बीजेपी सवाल उठा रही
नहीं, देखिए, हम लोग अपने सिर्फ इन्वेस्टिगेशन के साथ हमारा फोकस है। हम चाहते हैं कि इसके हम लोग डीप रूट्स तक जाएं, ये पूरा जो ग्रुप है इसको हम लोग पकड़ें, जो रेडिकलाइजेशन का वो हो रहा है, और जो हमारा पूरे का पूरा फोकस है हम सिर्फ इन्वेस्टिगेशन के ऊपर ही रखेंगे।
है। एक आखिरी सवाल, ये जो तीन लोग पकड़े गए हैं, ग्यारह, ग्यारह को दो गिरफ्तार हुए थे, बारह को पीएम का कार्यक्रम था, तो क्या पीएम इनके निशाने पे थे?
नहीं, इसमें ये जो अभी तक इंटेरोगेशन में आया है कि ये पीएम विजिट को लेकर जो मुस्लिम बहुल क्षेत्र, जैसे मैं कल भी बताया था, वहां पे ये लोग प्रोटेस्ट्स ऑर्गेनाइज करने का प्लानिंग कर रहे थे एनएसीआरसी को लेकर, ट्रिपल तलाक को लेकर, लेकिन क्योंकि ग्यारह तारीख से छापामारी शुरू हो गई थी फिर उन्होंने अपना प्रोग्राम स्थगित कर दिया था।
मतलब पीएम को डायरेक्ट खतरा नहीं था।
नहीं, डायरेक्ट टारगेट करने का अभी तक इस प्रकार का कोई भी इन्वेस्टिगेशन के क्रम में नहीं है।
तो मानवजीत सिंह ढिल्लो ने कहा कि वो दोबारा अपने बयान को लेकर सफाई दे रहे हैं, उनके बयान को आउट ऑफ प्रोपोर्शनेट देखा और पढ़ा गया है। PFI और RSS की तुलना करने वाले SSP के बयान पर बीजेपी लगातार आपत्ति जता रही। बीजेपी का कहना है कि जिम्मेदार पद पर बैठे व्यक्ति को जिम्मेदारी से बयान देना चाहिए।
सरकार आई तो एक सोच में बदलाव आया। आतंकवाद को भारत से खत्म करना है, यह हमारा संकल्प है, लेकिन उसके साथ-साथ एक ऐसा गैर जिम्मेदाराना विपक्ष भी है जो आतंकवाद में भी अपनी तुष्टिकरण की राजनीति करना, धर्म ढूंढना ले आता है। और जहां तक आपने तुलना की बात करी, जैसे सूर्य का प्रकाश है और दूसरी तरफ अंधेरा, उसकी तुलना नहीं हो सकती, उसमें कोई सफाई की आवश्यकता नहीं है। और सूर्य का प्रकाश ऐसा होता है कि ये जितने वायरसेस हैं इनको खत्म कर देता है। मैं इतना ही कहूंगा, किसी को भी, चाहे वो नागरिक हो, चाहे वो राजनीतिक दल हो, या कोई और व्यक्ति है जो पद पे बैठा है, अपनी बात को पहले तोल लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए, उसके बाद ऐसा वक्तव्य देना चाहिए। लेकिन आतंकवाद जो भारत में फैलाने की सोचेगा भी, वो जेल की सलाखों के पीछे होगा, उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी और आतंकवाद का खात्मा होगा।
पटना में आतंकवादी, आतंकवाद के शक में गिरफ्तार और उसके PFI कनेक्शन, इसके अलावा देश में जनसंख्या और दूसरे मुद्दों पर विवाद को लेकर क्या सोचते हैं एआईएमआईएम के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी। एबीपी न्यूज के संपादक सुमित अवस्थी ने ओवैसी से एक्सक्लूसिव बातचीत की।
देश में कई मुद्दे उबाल ले रहे हैं। मोहन भागवत ने भी जनसंख्या के मुद्दे पर टिप्पणी कर दी है। जानवरों के साथ तुलनात्मक तौर पर उन्होंने कुछ बात कही है। और भी तमाम मुद्दे हैं, इन्हीं तमाम मुद्दों पर बात करने इस वक्त हमारे साथ एआईएमआईएम के मुखिया और लोकसभा के सांसद असदुद्दीन ओवैसी साहब जुड़ रहे हैं। ओवैसी साहब, स्वागत है आपका एबीपी न्यूज़ पर। पहला सवाल मैं यही पूछना चाहूंगा, पटना में तीन लोग गिरफ्तार हुए और दो तक हिंदुस्तान को इस्लामिक देश में कन्वर्ट करना चाहते थे, PFI से जुड़े हुए हैं, इसको आप कैसे देखते हैं? ये कैसा घटनाक्रम है?
भारत का कोई मजहब नहीं है, भारत का कोई रिलीजन नहीं है, ना भारत के संविधान का कोई रिलीजन है। हम सबको अपने अपने मजहब पर चलने की इजाज़त है। अगर कोई ये कह रहा है कि हम आ, वो एक रिलीजन को कर देंगे तो भैया आप नहीं कर पाएंगे। बहुत आए बहुत चले गए। अगर ये लोग इस तरह की बात कर रहे हैं तो वो तो कोर्ट में प्रूफ करना पड़ेगा वहां की बिहार की पुलिस को, मगर आप अगर कह रहे हैं तो मेरा उस पर रिएक्शन ये कि नहीं कर पाएंगे, ये हिमाकत है।
तो, तो आप ऐसे लोगों की मजम्मत करते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो कह रहा हूं ना कि भारत का कोई रिलीजन नहीं है, भारत का कोई रिलीजन नहीं है।
नु-, नुपुर शर्मा का बदला लेने के लिए ऐसा किया जा रहा है। दो हज़ार सैंतालीस तक हिंदू को इस-, इस्लामिक देश बना देंगे, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री को निशाना बनाया जा रहा है। ये तमाम चीज़ें अचानक क्यों होने लगी हैं? क्यों ये हिंदू मुसलमान में देश बढ़ता हुआ सा दिखाई दे रहा है?
ये
क्यों हम एक नहीं हो पा रहे हैं?
देखिए, देखिए, रेडिकलाइजेशन अगर किसी में हो रहा है तो रेडिकलाइजेशन लोकतंत्र के लिए बिल्कुल खराब है, चाहे वो रेडिकलाइजेशन मेजॉरिटी कम्युनिटी में हो या माइनॉरिटी कम्युनिटी में हो। रेडिकलाइजेशन की हम मुखालिफत करते आए हैं और रेडिकलाइजेशन, एक रेडिकलाइजेशन को हम नहीं देख सकते बल्कि सबको देखना पड़ेगा। नुपुर शर्मा ने जो कहा वो भी रेडिकलाइजेशन की निशानी है। और अगर कोई ये कह रहा है कि भारत को हम एक इस्लामिक कंट्री बना देंगे, वो भी गलत है, बिल्कुल गलत है। उनको बोलना नहीं चाहिए, उनको समझना चाहिए भारत की खूबसूरती को। अगर आपके ये थॉट्स हैं तो आप भारत में थॉट्स लेकर नहीं रह सकते आप, ये गलत है आपकी सोच ही अगर आप कर रहे हैं तो।
तो PFI को बैन कर देना चाहिए।
रेडिकलाइजेशन जिस किसी समुदाय में होगा।
तो PFI का नाम, PFI का नाम हर जगह आ रहा है असद भाई, तो क्या PFI को बैन करने का वक्त आ गया है?
हाँ
आप मांग करेंगे?
देखिए, देखिए, ये काम सरकार का है और मैं बैन के खिलाफ हूं। हाँ, जो जिनमें ताकत है वो चुनाव लड़ें और चुनाव लड़कर दिखाएं, मगर अगर आपको ये कहेंगे कि भारत को बदल देंगे, कैसा बदलेंगे भारत को आप? कौन है बदलने वाले आप?
अजमेर में अंजुमन कमेटी के सचिव के बेटे ने हिंदुओं के देवी देवताओं पर सवाल खड़े कर दिए कि तैंतीस करोड़ तो कैसे देवी देवता हो सकते हैं। ये भी तो क्या किया जा रहा है, इसको कहां तक जायज ठहराएंगे आप?
कि ये बिल्कुल जायज नहीं है किसी को भी किसी के फेथ के ऊपर, किसी की जो किसी की इबादत करता है उस पर उंगली उठाने का हक किसको भी हासिल नहीं है। आपको नहीं करना चाहिए, ना कोई कर सकता है, ना करना चाहिए। ये देश की खूबसूरती यह है कि इस देश का कोई मजहब नहीं है। ये देश तमाम समुदायों को, मजहब को, बिलीफ को मानता है। ये देश उन लोगों को भी मानता है जो किसी भगवान या अल्लाह को नहीं मानते हैं। ये इस देश की खूबसूरती है और इस, इसकी डाइवर्सिटी को, इसकी प्लुरलिज्म को बरकरार रखना ये देश के हित में है। भारत को मजबूत रखने के लिए सब चीजों को समझना बहुत जरूरी है।
अगर इस देश में जनसंख्या नियंत्रण को लेकर कानून बनाने की बात चल रही है, वकालत की जा रही है, तो ओवैसी साहब को परेशानी क्यों है? आपको दिक्कत क्या है?
देखिए, परेशानी मुझे नहीं है, परेशानी मोदी सरकार को है। इसलिए कि 2 अप्रैल 2022 को मौजूदा हेल्थ मिनिस्टर ने राज्यसभा में बीजेपी के एक एमपी ने प्राइवेट मेंबर्स बिल लाया, उस पर कहा कि कोई जबरन कानून नहीं बनाना है हमको। यही मोदी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दिसंबर 2020 में लिख कर दिया एफिडेविट। एक बीजेपी के एक मेंबर हैं जो पीआईएल डालने के माहिर हैं, उसमें सरकार ने कहा कि हम टू चाइल्ड नॉर्म के खिलाफ हैं। तो जब सरकार खुद एक स्टैंड ले रही है तो असदुद्दीन ओवैसी को खामखा लाकर उसमें उसको और मसाला क्यों लगाना चाहिए? भारत में पॉपुलेशन स्टेबलाइज हो जाएगा बगैर कानून के 2030 तक।
लेकिन नहीं, पर असद भाई 2023 के आखिर तक आते आते हम चीन को मात दे देंगे। योगी साहब का बयान आया मुख्यमंत्री का, मोहन भागवत साहब का बयान आया कि जानवर तो बच्चे भी पैदा करते हैं, बच्चे तो जानवर भी पैदा करते हैं, इस तरीके से उन्होंने कुछ बात कही। सिमिलरली गिरिराज सिंह ने कहा, जो कि केंद्र में मंत्री हैं, कि ये बिल तो आके रहेगा जनसंख्या नियंत्रण वाला। अगर ये बिल आ रहा है और इसका मकसद ये है कि कुल मिलाकर हिंदुस्तान की बढ़ती आबादी विकास के रास्ते में बाधक बन रही है, तो इसका तो हम सबको मिलकर स्वागत करना चाहिए।
नहीं, सबसे पहली बात तो यह है कि मुझे स्ट्रांग ऑब्जेक्शन है कि इंसानों की तुलना जानवरों से की जा रही है। आखिर इतनी गिरावट सोच में क्यों आती है RSS के लोगों में? भाई इंसान तो इंसान है ना, जिसको हम लोग अपने उसमें कहते हैं अशरफुल मखलूक़ात, माने बेहतरीन क्रिएशन। अब आप जानवरों से कर रहे हैं तुलना उसकी। और रहा सवाल चीन का, देखिए इस हमारे देश में जो किसी विश्व में नहीं है, जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है, 50 साल से कम उम्र की आबादी 25 साल की है, 60% आबादी 40 साल के कम उम्र की है। ये डेमोग्राफिक डिविडेंड किसी मुल्क, किसी विश्व के कंट्री में नहीं है। हमने इस डेमोग्राफिक डिविडेंड का इस्तेमाल कैसे किया? क्या हमने उनको कुछ नौकरी दी, स्किल्स दिया, उनको कुछ कंस्ट्रक्टिव काम पर लगाया? कुछ नहीं लगाया हमने। और ये डेमोग्राफिक डिविडेंड हमारा 2035 तक रहेगा, उसके बाद नहीं रहेगा।
पर, पर अगर ये कानून आता है असद भाई, तो ये तो सब पे लागू होगा ना, मुसलमान हो, हिंदू हो, जैन हो, सिख हो, सब पे लागू होगा। और ये पूरे हिंदुस्तान की भलाई के पर्पज से लाया जा रहा है, जैसा कि सरकार बोल रही है।
वो अगर कानून बनाएँगे तो इसका सबसे बड़ा नुकसान कैसे होगा बताता हूं मैं आपको। हमारे देश में एक फैसिनेशन है कि बेटा पैदा होना, बेटा पैदा होना, तो फीमेल फीटिसाइड ज्यादा हो जाएगा, इन्फेंटिसाइड बढ़ जाएगा। और ये बताइए कि फिर जो सेक्स रेशियो है सुमित साहब, 1000 बच्चों पर कितने बच्चियां पैदा हो रही हैं और उसमें सबसे अच्छा मुसलमानों का क्यों है? तो ये चीजें कानून बनाने से आप देखिए, चीन की एग्जाम्पल दे रहा हूं, चीन परेशान है आज, इसीलिए चीन को अपने कानून में तरमीम करना पड़ रहा है, अमेंडमेंट करना पड़ रहा है।
पर रोटी एक बन रही है, खाने वाले पचास थे, वो बढ़ के पाँच सौ हो गए हैं आज़ादी के बाद से लेके अब तक। दिक्कत यहाँ पर भी तो है। अगर आज ये नियम कानून बनता है तो मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि असदुद्दीन ओवैसी संसद में इस बिल का विरोध करेंगे और मोमेंटम खड़ा करेंगे इस बिल का विरोध करने के लिए? एम आई राइट?
क्या आप ये कह रहे हैं कि रोटी नहीं है? रोटी है देश में, क्यों नहीं है? रोजगार सरकार क्यों क्रिएट नहीं करती? अच्छा, एक एग्जांपल दो रोजगार की। भाई एक साठ लाख नौकरियां, सुनिए सर, साठ लाख नौकरियां केंद्र सरकार में, आठ साल के बाद प्रधानमंत्री कहते हैं कि मैं 2024 तक दस लाख दूंगा। अरे भाई पूरे साठ लाख भर दीजिए ना आप, क्यों नहीं भरना चाहते आप?
असद भाई, बाईस करोड़ लोग रोज भूखा सोते हैं, दस करोड़ के लोगों के पास नौकरियां नहीं हैं, ये आंकड़े हैं सरकारी।
अगर आप बगैर सिस्टम को तैयार करें जीएसटी इंपोज कर देते हैं। आज डॉलर जो है अस्सी रुपये हो चुका है, तो इसका जिम्मेदार पॉपुलेशन है क्या? जीडीपी नहीं बढ़ रहा है हमारा। कोविड में हमारे लाखों, पचास लाख लोग भारत में मर गए क्योंकि मोदी सरकार ने 2020 अक्टूबर में वैक्सीन का ऑर्डर नहीं दिया।
तो ये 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 इसका आठ साल की दिक्कत है, ये तो बीते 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 सत्तर साल की भी दिक्कत है ना पॉपुलेशन, तो इसके लिए मोदी सरकार अकेले जिम्मेदार थोड़ी है।
देखिए, देखिए
पर हम दो हमारे दो का नारा तो इंदिरा गांधी के वक्त में दिया गया और उस पर इंप्लीमेंट करने में क्या दिक्कत है?
भाई, आठ साल से तो आ, तो आ, भाई आप आठ साल से आप सरकार में हैं, आप उनसे नहीं पूछेंगे सुमित साहब कि सरकार ने क्या किया बताइए आठ साल में। आप इस बात को समझिए सुमित साहब कि एक यंग वर्किंग पॉपुलेशन आपके पास है जो पूरी दुनिया में किसी के पास नहीं है। अमेरिका और यूरोप में उनका पॉपुलेशन, जापान में बूढ़ा हो चुका है। हमारे पास वो एडवांटेज है, हम उसका इस्तेमाल नहीं करना चाह रहे हैं और पॉपुलेशन को आप ब्लेम कर रहे हैं।
तो ये बीजेपी के नेता ऐसा क्यों बोल रहे हैं? क्या बीजेपी के नेताओं को यंग इंडिया नहीं चाहिए? क्या बीजेपी के लोगों को यंग इंडिया के वोट्स नहीं चाहिए?
यकीनन उनको नहीं चाहिए, मगर बीजेपी के, बीजेपी इसलिए कह रही है क्योंकि वो मुसलमानों से एक नफरत पैदा करना चाहते हैं। मुसलमानों का वजूद वो बताते हैं कि उनका एग्जिस्टेंस देश के लिए खतरा है, हलाल गोश्त खतरा है, हिजाब खतरा है। हाँ, अब तो आसाम में फ्लड आया तो बोले फ्लड जिहाद, नौकरियां मिल रही हैं तो बोले जॉब जिहाद, जमीन खरीदने जा रहे हैं तो बोले लैंड जिहाद। ये मुसलमानों के ताल्लुक से नफरत खत्म करना पड़ेगा बीजेपी को।
चलिए, शुक्रिया असद भाई खुलकर बात करने के लिए, अपनी बात समझाने के लिए। Thank you so much for being with ABP News.
Thank you, शुक्रिया।
तो जनसंख्या पर बीजेपी और तमाम दलों के बीच जो लड़ाई मची हुई है उसी पर असदुद्दीन ओवैसी अपने विचार रख रहे थे।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।